भगवान जगननात, भगवान बलभद्र, देवी सुभद्रा और भगवान सुदर्शन की विश्व प्रसिद रथ्यात्रा आज से ओडिशा के पुरी में शुरू हो रही है पुरी के ग्रेंट ट्रंक रोड पर भगवान के तीन रथों को ले जाया जाएगा राश्पती द्रौपदी मुर्मू इस वाशिक उट्सव में शामिल होने के लिए पूरी पहुँच चुकी है रथों को श्री जगननात मंदिर के सिह द्वार के सामने रखा गया है और श्री गुंडीचा मंदिर ले जाने के लिए तयार है जहां पर वे एक सप्ताह तक रहेंगे राश्पती ने सोशल मीडिया पोस्ट में कहा है कि भगवान जगननात के देश और विदेश के अंगीनत शद्धालू रथ पर सवार भगवान के तीनों रूपों को देखने की बड़ी उच्शुकता से प्रतिक्षा कर रहे हैं राश्पती ने भगवान जगननात से सभी की प्रसन्नता, शान्ती और संपन्नता की कामना की वहीं उपराश्पती जगदीब धनकर ने सोशल मीडिया पोस्ट में कहा है कि भगवान जगननात की यात्रा का एतिहासिक और सांस्कृतिक महत्व है रतियात्रा की जणे प्राचीन भारती परंपराओं से जूड़ी हुई हैं और वे श्रद्धा, एक्ता और सम्रिद्ध दरोहर के प्रतीक हैं उपराश्पती ने भगवान जगननात की पवित्र यात्रा से लोगों के जीवन में प्रसन्नता और आध्यात्मिक जागरुपता की कामना की प्रधान मंत्री नरेंद मोदी ने भी सोशल मीडिया पोस्ट में भगवान जगनाथ के प्रती सम्मान व्यक्त किया और कामना की कि उनकी कृपा देश पर सदैव बनी रहे बगवान जगनाथ की रत्यात्रा देश की कई भागों में बहुत ही स्रध्धा और उल्लास गुरुब देशवासी मनाते हैं बहुत कम लोगों को पता होगा अंग्रेजी भाषा में एक शब्द है जगरनोट और उसका मतलब होता है ऐसा भगवरत जिसे कोई रोप नहीं सकता और इस जगरनोट का डिक्शनेरी मीनिंग में भी ये पाया जाता है कि ये जगरनाथ के रत के साथ मैसे ही ये शब्द का उध्वव हुआ है और इसलिए हम समझ सकते हैं कि दुनिया ने भी जगरनाथ इस आत्रा को अपने अपने तरीके से किस प्रकार से माहत्मे स्विकार किया है जगरनाथ भगवान गरीबों के देवता और उनका पूरा पूजन अर्चन कारभार गरीब तपके के लोगों के साथ एक आत्मियता का नाता जोड़ने वाला भगवान जगरनाथ के महात्परसास से सद्यों से कितने ही गरीबों को भोजन मिलता रहा है इसी भावना के साथ आज देश जन सेवा ही प्रभू सेवा की सांस्कृतिक सोच से आगे बढ़ रहा है पूरी जैसे तिर्थ, जगरनाथ, मंदीर जैसे पवित्रस्थाम इसके केंद्र रहे राज्य सरकार ने इस महत्पुन आयोजन को सुचारू रूप से संपन्न कराने के लिए सभी आवश्यक प्रबंध किये हैं कानून विवस्था बनाए रखने और भीड को नियंतरित करने के लिए सुरक्षा कर्मियों के 180 प्लाटून तयार किये गए है आर्टिफिशल इंटेलिजेंस आधारित CCTV कैमरे भी लगाए गए है रथिहात्रा के दौरान ओडिशा के राजपाल रगुबर्दास, मुख्यमंत्री मोहन चरण मांजी और कई केंद्री मंत्री तथा अन्यगणमान यव्यक्ती उपस्थित रहेंगे राजसरकार ने रथियात्रा के लिए ओडिशा में दो दिन का सारवजनिक अवकाश भी घोशित किया है 36 गड की राजधानी रायपूर में भी रथियात्रा का पर्वत धूमधाम से मनाया जा रहा है मुख्यमंत्री विश्णुदेव साय राजधानी रायपूर के गायत्री नगर स्थित जगन्नात मंदिर में आयोजित रथियात्रा में शामिल हुए रथियात्रा शुरू करने से पहले भगवान की प्रितिमा को रथ तक लाया गया और रास्ते को सोने के जाडू से साफ भी किया गया इस रस्म को छेरा पहरा का रस्म कहा जाता है इस मौके पर मुख्यमंत्री विश्णुदेव साय ने प्रदेशवासियों को रथियात्रा की बधाई देते हुए कहा कि यह पर्व ओडीशा के लिए जितना वड़ा उत्सव है उतना ही बड़ा चतिसगड के लिए भी है महाप्रबु जगनात जितने ओडीशा के लोगों को प्रिय है उतने ही चतिसगड के लोगों को भी प्रिय है और उनकी जितनी कृपा ओडीशा पर रही है उतनी ही चतिसगड पर भी है श्री साय ने कहा कि भगवान जगनात किसानों के रक्षक है और उन्हीं की कृपा से बारिश होती है